आख दे ना आंट सांथ बस्काल नेजरेने क्वार ब्याव मर्श ऐस समयपक्राइब के सकते आप स्क्रा दूप değडे कर mett रियरवण विंदो को किस तरह द्रेय्ड को श्यूसरा प्रियाट कर सकते हैं जैसा के आप स्क्रीमर 66 माडवल कर पर देखे जिसक्ते 되면 म nieuwe देखें हैं यह वाल को किस तरह अव्रौई खर सकते हैं different types of windows को किस तरह design कर सकते हैं Windows के साथ इसमेー Sun Shade को किस तरह रोआज कर सकते आ है और again railings को किस तरह provide के सकते हैं तो यह सारी चाहम complete कीस वीडियो में सीखने हैं आपने just मेरी steps सब्सक्राइब करना है तो आपका टाइम जाए कि विखार अपनी वीडियो करते हैं स्टार्ट तो यहां पर मैं जिस ट्रेवट को ओपन कर लेता हूं हम यहां से न्यू पर जाएंगे और एक न्यू फाइल उपन कर लेते हैं कि रेवट में जब भी आप कोई चीज़ डिजाइन करते हैं तो सबसे पहले हो कुछ लेवल्स क्रिएट करने पड़ने हैं तो यहां भी हम सबसे पहले लेवल्स क्रिएट करेंगे तो लेवल्स के लिए यहां पर मैं नौट ऐलिवेशन में नौट पर चला जाता हूं ठीक है और यहां पर देख सकते हो दो लेवल बार डिफॉल्ट हैं तो यहां पर मैं five levels create करोंगा simple architecture time में right side पर आपको level का option में लेगा तीक है मैं इस पर click करता हूं और यहां से में लेवल को क्रीट करूंगा अभी रफली ड्रॉँ कर रहा हूं मैं इसकी डैमेंजिन को हाइट को बाद में सेट कर दो यहां पर हमारे तीन लेवल होगे तो लेवल ओड्रॉट करेंगे है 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 लेवल फ्र और एक लाईबलव और हम यह परण करम घू क्लेंगे द्ञीमिक के लिए लिए लए मैल लेवल फूर फूरी पर वाल के लाई होगा और लेवल फौर की वर हम ग्रिल प्रोड करेंगे अपनी तर इसे तरल डिफरेंट लैउल को बना अध्य रीच existing कर लगते हैं लेवल बन से लेवल टू तब जो हमारी हाइट होगी वह 12 फीट होगी ठाल फीट अगेन लावड टू से लावल 3 तक तक हीं 12 फीट होगी तो जब 12 फीट अट करेंगे तो यह 24 फीट हो जाएगी तो 26 feet तो अगेन लेवल 5 जो आएगी ग्रिल आप लगा सकते हैं तो उसके लिए हम अगेन 2 feet का आफसर देंगे यहां पे 26 है 26 में हम 2 और अड़ करेंगे तो हम इसको 28 करतेंगे 28 feet तो हमारे यहां पे लेवल सेट हो चुके हैं तो सबसे पहले हम क्या करेंगे सबसे पहले मैं आपको अपना प्लैन दिखा देता हूं इस पे जैसा कि आप इसके लेवल वन पर अगर हम जाएं तो सबसे पहले हम बाउंडरी वाल को क्रियेट करेंगे ठीक है बाउंडरी वाल क्रियेट करने के बाद फिर हम अमारा जो में मॉडल आउस पर आएंगे तो सबसे पहले हम बाउंडरी वाल को क्रियेट कर लेते हैं जैसे क करता हूं और यहां पिसे से पहले बोर्ट रुवाल उक्रियाट करेंगे so अर्टिक टेप डेंगे में और के ओंगा ओहर लूगा करते हैं इसके सबद कर देंगे stimulating घ्लेचड करते हूंगा था है ओंडी का मैं और हें और यहां पर मैं बो Barnes बांडरी वार्ड रा करूँगा जो कि मेरी होगी आलमोस्ट 72 फीट ठीक है और यहां पर जो हम ले रहे हैं वो हम लेते हैं 50 फीट 52 फीट है आप इसको ड्रॉ करेंगे बांडरी वाल को यहां पर जोइन कर दूँगा तो अभी हम इसको अगर ट्रुटी में जाकर देखें तो आप देख सकते हो यहां पर हमारी जो बांडरी वाल है वो क्रिएट हो चुकी है आप इसका व्यूपांट यहां से चेंज कर सकते ह क्यों है विए इस पे क्लिक करेंगे क्लेड़ में जाकर आप इसको रॉड़ी में तेcket के एक है और यहां पर में अभारा जो में मौडal है उसको क्रियेट करेंगे तो में एक जाते हैं वॉल को select किया और यहां पे हम इसको एक model को create कर लेते हैं अब सबसे पहले यहां पे आप वॉल डॉर करने से पहले इसकी height को set करेंगे ठीक है तो यहां पे आपको एक option मेलेगा properties में top constraint का तो टॉप कॉंस्ट्रेट के यहां पे arrow पे किलिक करेंगे और arrow पे किलिक करने के बाद इसको हम up to level 5 कर देंगे इसका मतलब है जो हमारी wall के height होगी वो up to level 5 होगी तो मैं level 5 कर देता हूं और अब मैं अपनी wall को draw करूंगा तो यहां पे हम इसको draw करते हैं अगें इस तन आप अपने model को create करेंगे हम नहीं पर draw कर ली तो हम सिंपल अगर 3D में जाके देखें तो हमारी wall को यहां पर create होगी है आप देख सकते हो अगर मैं इसको यहां पर कि रिलिस्टिक में जाओं तो इस तरह आपकी wall यहां पर show होंगी ठीक है नेक्स्ट हमने इसमें क्या करना है नेक्स्ट हम इसमें floor को provide करेंगे ठीक है different floors हम यहां पर लगाएंगे तो floor के लिए again मैं यहां से level 1 में चला जाता हूँ इसको हम थोड़ा सब मिड में कर देते हैं plan को select कर ले select करके इसको move करेंगे तो यहां पर आगया अब यहां पर हमने level 1 पर अपना floor प्रोवाइड करना है तो again आपको architecture type में एक option मिलेगा floor का ठीक है तो मैं से पहले हैं पर इस floor पर floor architecture पर क्लिक कर देता हूँ क्लिक करने के बाद उबर आपको यह option मिलेगा different line का option है rectangle है polygone है इस तरह different option मिलेंगे तो मैं यहां से rectangle को select कर लेता हूँ और इस point पे click करूँगा और यहां से इस point पे click करूँगा क्लिक करेंगे और यहां से आप इसकी height को कितना आप offset देना चाहते हैं तो मैं इसको six inch कर देता हूँ और यहां से finish कर देंगे तो सी 3D में जाके देखते हैं कि हमारा floor create होगा है या नहीं हुआ 3D में जाते हैं तो यहां पे आप देखते हैं नीचे हमारा floor है वो level 1 का create हो चुका है अब इसी तरह आप level 2 का floor create कर सकते हो इस तरह आपके पस level 2 का अगर आपने floor create करना है उसके दो option है या आप level 2 का floor create कर सकते हो या level 1 की ceiling create कर सकते हो जब दोनों आप create करोगे तो automatic लिए जाएगा ठीक है तो यहां पर मैं again level 2 में जाता हूं और यहां पर level 2 का floor draw करेंगे same method है हमारा architecture tab में floor पर click करेंगे ठीक है है हाइट 6 इंची में रुकूंगा rectangle पर जाएंगे और यहां से इसको select कर लेंगे पर click करेंगे और finish करते है तो अगें 3D में जाके देखते हैं कि हमारा जो floor है वह पर place हुआ है या नहीं हुआ तो यह आप देख सकते हो level 2 पर हमारा जो floor है वह प्लेस हो चुक है तो अगें इसके बाद जो हमारा level 3 तो अगें level 3 पर जाते हैं उसका यहां पर यहां पर level 4 का floor यहां पर लगा सकते हो यहां लेवल 3 की ceiling लगा सकते हो ठीक है तो यहां पर हम जाते हैं sorry level 2 की अगें हम इसका floor provide करेंगे wall architecture tab में floor का option मिलेगा floor architecture rectangle लेंगे height same six inch रखेंगे हम क्लिक करेंगे again यहां पर क्लिक करेंगे और finish करते हैं तो let's check अगे जाते हैं okay यहां आप देख सकते हैं हमारे तीनों लेबल्स के जो floor हम यहां पर लग चुके हैं अब जो हमारा next most important step आता है वो यह है कि हमने यहां पर पोज के लिए और terrace के लिए space को open करना है मैं आपको यहां पर बिसरा plan दिखा देता हूं यह आप देख सकते हो इसमें यह जो हमारे पास space open होई विया terrace के लिए और पॉर्च के लिए हमने इसको open करना है तो यह हम किस तरह करेंगे अगेन वापस अपने plan पर चाते हैं तो मैं यह वाली site ले लगता हूं यहां से हम level 1 में जाएंगे लेवल 1 में जाने के बाद यहां पर मैं एक wall draw करूंगा ठीक है तो गेन architecture tab में वाल पर जाएंगे और यहां पर मैं एक wall draw करूंगा यहां से क्लिक करेंगे ग्रांड अबाऊट of the 5 feet लेते हैं एक और यहां से यहां पर कलिक करतेंगे हैं अब बस यह वाली जो wall ऐसको आए जाए डिलीट कर सकते हो यहां पर यहां पर लेकर आए सकते हो एसको देलिक कर सकते हो तो दूसरा इसका एक और option भी है modify में जाएंगे, यहां से हम इसको trim कर देंगे, ठीक है, तो trim करते हैं, यहां से, और यहां से, इसको trim को again हम रहते हैं, इसको trim भी कर सकते हैं, और move करके पीछे भी लगे जा सकते हो, ठीक है, तो मैं इसको select करूँ, select करके मैं इसको यहां पे place कर दूँगा, ठीक है, अबर हम 3D में जाके देखें, तो 3D में हमारे पास, ठीक है, तो यहां पे आप देख सकते हैं, automatically हमारे पास जो floor है, वो sorry, porch और terrace इसके लिए space open हो चुकी है, ठीक है, तो गें आपने level में जाते हैं, यहां पे, अब आप देखो तो level 1 और level 2 का यहां पे floor ठीक हा रहा है, लेकिन जो मारे पास यह terrace के उपर space आ रही है, यह extra आ रही है, तो हम इसको यहां पे दोबारा draw करते हैं, level 3 पे जाएंगे, और level 3 का जो हमारा floor है, उसको हम यहां पे दोबारा draw करेंगे, तो अगें, architecture tab में जाएंगे, floor में जाएंगे, ठीक है, और यहां से हम rectangle को नहीं लेंगे, इस तफ़ा, यहां पे हम simple line लेंगे, और line को draw करेंगे, क्योंकि हमें जो हमारा floor है, वो सिरफ, इनके corners तक चाहिए, यहां तक top simple line draw करके, उसको draw करेंगे, corner to corner, up line को draw करेंगे, यहां पे कर देंगे, जाएंगे, जाएंगे करने का वाद, simple height आपकी, वो ही six inch रहेगी, और thickness रही, और यहां पे इसको finish कर देंगे, so let's check 3D में, कि हमारा जो plan है, वो कैसा है, तो ठीक है, that's okay, यहां पे आप देख सकते हो, कि हमारा नीचे, पोस्ट के लिए space open होगी है, उपर हमारे पास terrace आ चुका है, तो that's good, अभी सबसे पहले हमने क्या करना है, जो हमारी boundary wall है, boundary wall को हम यहां से front से delete करेंगे, ताकि हमें अंदर का view नज़र आए, जैसा कि इस plan में आप देखो, तो ऐसे, तो यहां पे हम इसको कर लेते हैं, draw, again level one में जाएंगे, और यहां से जो हमारी wall है, इसको आप ट्रिम भी कर सकते हैं, और वैसे अगर आप इसको move करना चाहो तो उस तरहां भी कर सकते हैं, तो मैं इसको move कर लगता हूँ, अब यह वली जो wall है, आप इसकी height को भी कम कर सकते हो, ठीक है, तो select करेंगे, और इसको मैं यहां पे, 12 feet की जगह यहां पे हम इसको कर लगते हैं, 4 feet, तागे हम देख का view clear नदर आ जाए, 4 feet, पूट हो गया, तो again 3D पे जाते हैं, सॉरी, हमने गलत wall कर दी है, सॉरी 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 सॉरी, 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 level 1, और यह वाली wall हमारी होगी, तो again इसको यहां से move करेंगे, यहां पे, और इसका हम यहां पे जो height है वो उसको कर देंगे, select करते हैं, 12 feet की जगह हम इसको 4 feet कर देंगे, okay, तो now let's check, 3D में क्या हमलात है, okay, that's good, यहां पे आप देख सकते हो, इस wall की height हमने कम कर दिया, इसी तरह अगर आप बाकी जो walls है, background वाली, जो सॉरी boundary walls है, उनकी height को भी आप कम कर सकते हो, तो मैं इसको कम ही करता हूँ, वो जादा बितर है मारे लिए, again select करें, single click करेंगे तो आपके पास यहां पर option आजाएगा, 4 feet, again this wall को select करें, उससे इसको 4 feet करते हैं, 4 feet, that's good, 3D view पर जाते हैं, okay, तो आप जो हमारा main point डालता है, वो हमने windows ट्रॉ करनी है, ठीक है, तो windows के लिए हम क्या करेंगे, simple, सबसे पहले, यहां पर हम पर सवरी उपर से right view में जाएंगे, जो हमारा front view है, ठीक है, और जिस भी view के उपर आपने window ड्रॉ करनी है, आपने उस पर double click करना है, ठीक है, हमारा यहां पर face यह बला है, अगर आपको rotate करके दिखा हूँ, this is the face, simple, आपने इसको select करने के बाद, आपने just, इस पर double click करना है, ठीक है, तो मैं यहां पर select करता हूँ, simple double click करेंगे, तो अगिन simple front पर जाएंगे, front right view पर, और उपर आपको option में लेगा, यहां पर modify में rectangle का ठीक है, तो simple rectangle मैं यहां पर click करता हूँ, और सबसे पहले मैं यहां पर level 1 पर window create करूँँगा, तो window के लिए यहां पर मैं rectangle को draw करूँगा, इस तरह आपने rectangle draw कर लेनी है, click करेंगे, click करने के बाद यहां पर इसको finish करतेंगे, तो यहां भी आप देखो तो हमार पस जो window के लिए space है वो open हो चुकी है, मैं इसको rotate करके आपको दुखाऊं, तो यह आप देख सकते हो space open हो चुकी है, इसी तरह हम जो हमारा level 2 है उस पर हम यहां पर create कर लेते हैं, space open कर लेते हैं, तो again right पर जाएंगे और यहां से हम simple, double click करूंगा, double click करने के बाद again rectangle लेंगे और यहां से हम level 2 select कर लेते हैं, और यहां पर जाहेंगे, level 2 और यहां पर दुखाएंगे, level 2 के लिए window के लिए space open करेंगे, तो यहां पर अगें, यहां पर vertical में विंडूस प्रोवाइड कर रहा हूं, one, two, four, three, तो इस तरह आप अपनी मज़ी से जिस टैब की window create करना चाहाओ, आप यहां पर create कर सकते हो, अगें यहां से फिनिश करेंगे, तो आप देखो अब तो यहां पर मारे पास जो window के लिए space हो open हो चुकी है ठीक है, यहां आप देख सकते हो, इसी तरह हम यहां पर second view जो हमारा यहां पर यह वाला जो left view है इस पर जाते हैं, और यहां पर हम दोबार अगें अपनी window के लिए space को open करेंगे, method same होगा again, यहां पर मैं face को पहले select करूँगा, double click करूँगा face पर, double click किया, again सबसे पहले level 2 में draw कर लेते हैं, level 2 में आ जाते हैं, यहां पर हम एक window यहां create करेंगे, और एक इसके साथ create करेंगे, इसी तरह हम नीचे level 1 पे, यहां से अपने पहले इसको finish कर देते हैं, finish करने के बाद अगें level 1 पे जाएंगे, 3D में जाएंगे, और दोबारह face को select करेंगे, double click करेंगे, यहां से rectangle पे जाएंगे, और यहां पे window को create करेंगे, इस तरह आप अगें यहां पे second window create करोगे, इस method से, that's it, यहां से finish करेंगे, let's check, इसको rotate करके देखते हैं, कि हमारी window के लिए space open होई है, या नहीं नहीं होई है, तो यहां पे आप देख सकते हो, front पे भी और side पे भी window के लिए space open हो चुकी है, अब next to main step आता है, हमने इसमे class provide करना है, windows के लिए ठीक है, so again, उसके लिए हम क्या करेंगे, again level one पे जाते हैं, और level one पे हमारी जो windows हैं, उन पे हम class को provide करेंगे, so यह हमारी window आ रही है, window के लिए again, wall पे जाएंगे, ठीक है, wall पे जाने के बाद drop down arrow पे क्लिक करेंगे, और क्लिक करने के बाद, यहां पे आपको एक option में लिए कर्टन वाल का ठीक है, तो कर्टन वाल पे क्लिक करते हैं, और center to center या आप corner to corner, corner to corner, curtain wall को ट्रॉख करेंगे, curtain wall आपकी basically glass को show करती है, ठीक है, तो यहां पे में क्लिक करता हूँ, okay करेंगे, और let's check 3D, तो यहां पे आप देखो, तो हमारी curtain wall ड्रॉख चुक है, लेकिन इसकी height बहुत जाद है, तो हम इसको manually यहां पे adjust करेंगे, ऐसे करके, drag करेंगे नीचे यहां तक, और नीचे से भी हम इसको drag करके, इस point टक लेंगे, तो यहां पे आप देखो हमारी जो window है, उसमें हमारा glass प्रोवाइड हो चुक है, यह आप देख सकते हो, तो इसी तरह हम बाकी जो हमारी फ्लॉर, हमारी फ्लॉर पे लेवल्स पे windows यहां सब पे, हम इस तरह ग्लास को प्रोवाइड करेंगे, तो अगेन हम यहां पे डिफ्रेंट बाकी जो लेवल्स आएगे लेवल टू पे जाते हैं, लेवल टू पे भी सेम इसी सरह हम कुर्टन वाल का यूज करेंगे, कुर्टन वाल, सेंटर डू सेंटर, ठीक है, यहां पे ड्रॉ करेंगे, जितनी भी आपको इस windows हैं सब पे अपने method सेम अप्लाय होगा, और तरह यहां पे भी हम अप्लाय करेंगे, करेंगे, इसको manually हम adjust करेंगे, फर्स्ट हमारे पास, कुर्टन वाल यहां तक प्लेस करेंगे, यहां तक हम इसको लेकर आ सकते हैं, आप इसको copy भी कर सकते हैं एक को, और manually यह लएदा लएदा भी draw कर सकते हैं, तो इसको यहां बेर लगते हैं, ऐसे, यह वहली जो हमारी window है, उसमें भी हम सेम इसी तरह करेंगे, प्लेस कर देंगे, आप देख सकते हैं, यहां पे हमारी window है उसमें एक ग्लास को प्रोवाइट कर दिया है, आप सेम इसारा लेफ्ट वीव यहां पे भी आप सेम इसी सरह ग्लास को प्रोवाइट करेंगे, तो नेक्स जो हमारी चीज आती है वह आती है कि ग्लास के अंदर हमने डिफरेंट ग्लास के पैनल्स को किस तरह शो करना है, ठीक है, तो पहले हम लेवल बन पे चला जाते हैं, लेवल टन पे जाने के बाद, 3D में, ठीक है, यहां पे मैं राइट वीव में चला जाता हूँ, अब जो डिफरेंट पैनल्स हैं, पैनल्स के लिए यहां पे आपको एक option मिलेगा, this is a curtain grid का, curtain grid का यहां दूसरा option यूज़ कर सकते हो, Moline का, Moline आपके basically frame के लिए उस होता है, और curtain grid है वह पैनल्स के लिए उस होता है, तो यहां पे curtain grid पे मैं क्लिक करता हूँ, और यहां पे मैं कुछ frames को create करूंगा, यहां पे one, 2 & 3 , त्री ? अब यहां से मैं next to media step again architecture tab में जाऊंगा और bullion पर जाऊंगा , bullion आपका frame के लिए यह इस वाद से bullion पर जाने के बाद all grid lines पर क्लिक करूँगा और इस पर क्लिक कर दोगा है मैं जैसे इस पर क्लिक करूँगा मेरा window का frame है वह यहां पर विंडो की सिंपल लाइंस थी वो फ्रेम में चेंज हो जाएंगी मैं 3D में आपको तका देता हूं और यूपॉंट चेंज करके यह आप देख सकते हो हमारी जो विंडो थी वो फ्रेम में चेंज हो चुकी है तो इस तरह आप मुलियन का यूज करोगे सेम लेवल 2 पर जाएं और यहां पे और यहां पर ठीक है अगीं आर्किटछे टैप में जाएंगे और यहां से मुलियन का यूज करेंगे आल गरेड लाइन करेंगे इसको करेंगे और इसको रोडेट करके देखते हैं अब आप देख सकते हो विंडू पर हमने श्माल फिस पेस पहले उसमिंग्ट को प्लेस किया और उसके बाद हमने इफ्रेंट पैनल्स और यहां पर फ्रेम को लगा दिया तो इस इनी कुछ मश्किल नहीं है से हम आपने मूलियन और कर्टंग्रेट का यूज की है दो यह पर वी हम पर चार विड़ोस है पर हम चाठ आप यह प्रॉस्स करेंगे हम पर भी कर लयते हैं सिंपल चोँदोस बनाने के बाद यहां पर हम निक्स विड़ोस के लिए संचेट को क्रीड करेंगे सो Sunset के लिए Simple हम यहां पर Right View में चला जाते हैं और यहां पर हम सबसे पहले Level 1 पर Sunset को Create करेंगे उसके लिए Simple आपने Architecture टैप पर क्लिक करने Architecture टैप पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपको एक Option में लगा Component का ठीक है So Component में क्लिक करते हैं यहां पर Model in Place पर क्लिक करेंगे Model Place पर क्लिक करने के बाद यहां पर हम नीचे ट्रैक करेंगे और यहां पर आपको Option में लगा Generic Models का ठीक है So Generic Models पर क्लिक करेंगे यहां से OK करेंगे OK करने के बाद यहां पर Extrusion को Select करेंगे करने के बाद set plane पे click करेंगे और यहां से हम pick up plane करेंगे ठीक है okay करेंगे और सबसे पहले मुझे level 1 पे मैंने sun chair draw करना है तो level 1 पे मैं click करूँगा click करने के बाद यहां से मैं rectangle लूँगा ठीक है अब हम pick up plane plane को पहले set कर ले corner पर click करेंगे और यहां पर click करेंगे जहां पर आपकी window end और यह ठीक है अब मैं click करूँगा अब यहां पर मैं offset provide करूँगा जो कि मेरा sunshine की thickness होगी तो यहां यहां पर मैं देदा हूँ six inch नीचे आपको offset option में लेगा six inch और अगेन इसी point पर मैं click करूँगा यह आप देख सकते हो automatically मेरा sunshine की जो thickness हम यहां पर create हो रही है इस पर click करूँगा तो यहां पर एक create हो जाएगा तो यह एक extrusion मिलेगी तो extrusion के लिए आपने simple one feet है तो मैं इसको यहां पर minus one feet कर दूँगा ठीक है minus one feet तो let's check यहां से इसको finish करेंगे और इसको 3D में जाके check करते हैं let's go into the 3D okay यहां पर आप देख सकते हो हमारा जो sunset हो यहां पर ready हो चाहिए आप इसको यहां पर क्लिक करो आप इसको यहां पर इसकी क्या कहते हैं extrusion को increase भी कर सकते हैं आपको एरन उदर आएगा arrow से ड्रैग करो जिदना भी इसको बाइर extrude करना चाहो extrude कर सकते हो ठीक है तो इस तरह आप अपनी विंडो के लिए sunset को provide करोगे तो यह हम लेवल टू में जाते हैं और लेवल टू में हम अगें अपने जो चैंगे करेंगे यहांसे extrusion प्लिक करेंगे और यहांसे से सैट प्लेट करेंगे domain jam फुले कई हो के चैका और आप लेन कों साम यूस करें सपिकलिक करते हैं एकंगी रेक्तेंक्टेंगल लेंगे और यहां पे जिस्ट मैं सको इस्ट पे चला जाता हूं कि कीि अधराजे रैक्टेंगल और इसके यहां पे संचे ट्रॉइप करेंगे अगें पूपि अगें डॉप करेंगे अजिए अपने आप सर्च घूंगे फुक्सकेद रिसलिए फीज का किんな informed रॉर करेंगे यह पिर आफस decimal देंगे फ्री इंच का ए कि टोब करता हुँ मैं हैं यहां पे क्लिक करूंगा कि इसी तरह बागी ऐंद के लिए यहां पर क्लिक करेंगे अच्छा लिए हा जाइगा ठीक है गि इस विंडू के लिए भी छेट कि यहाँ पर एक्स्टुजियर हमारी माइनस वन फीटा होगे है यहाँ पर इसको फिनिश करेंगे फिनिश करने के बाद जाते हैं ऑप देखते हैं यहाँ पर देख सकते हो कि हमारी जो second level two की windows है इन पर भी हमने sunshade को create कर दिया आप इसके thickness को increase कर सकते हो गया इसके जो arrow है उनको drag करके करेंगे सो हमें इसको यहाँ पर increase नहीं करते हैं यहाँ पे इतनी सही हैं यहाँ तो आप इस तरह इसको create कर सकते हो अगये वाकिया जो आपके left side windows पे इस तरह sunset create कर सकते हो तो मैं चल्दी से इन पर sunset को create कर लगता हूँ को संचेट ड्रॉ नक बाद यहां पिए अब देख सकते हैं मैं सारी विंडूस के संचेट को ड्रॉ कर दिया नेक्स्ट हम यहां पर रेलिंग क्रीट करेंगे टिक ओए सो रेलिंग के लिए मैं यहां पर अबलेट्वी में चला है तो यहां पर हम sketch-up path का use करेंगे। और यहां पर हम्ने simple line को select करना है, line select करने के बाद simple यहां पर मैं click करूँगा, और यहां पर click कर दूँगा, ठीक है, और उसके बाद यहां पर आपके पास different railing के option है, आप glass panel की लगा सकते हो, ठीक है, rectangular pipe, handrail pipe, different और यहां पे option available हैं यहां पर मैं glass panel को use करता हूं कि और यहां से इसको finish कर देंगे let's check ready में जाकर देखते हैं कि हमारा यहां पे railing लगी है के नहीं ठीक है यहां पर देख सकती हो यह हमारी railing यहां पर आ चुकी है भी हम रेलिंग को create करेंगे तो again यहां पर railing पर कलिक करते हैं और लाइन सिबू लाइन लिए और यहां पे ख्लिक करते underm ya और मारी हमारी के लास डाइनग Anda क्रेंगे स्विड़ी में जाएंगे यहां पर मरी डेलिंग भी लग जुक्त सब्सक्राइब जो आपका प्रपट बहुत ने लिए को प्रट के सकते हो परेलिंग के लिए निदेर पर मैं यहां पर लेवल पर जाएंगे लावन टू तो त्री लेवल फॉर पर जाने लेवल 4 पर जाने के बाद यहां पर मैं इन दो वाल्ट को डिलीट करता हूं डिलीट कर देते हैं और इसको प्रेंगो अपनिर्लिग को ग्रिर्ट करेंगे लोगे अर्ट इकशल ट्याइव आउरने के बाद सिंपल आपने से हैं से लिंग इसंपल और यहाँ पर जातेometer स्पल और लाइन को ट्रॉब कर रहते हैं को वे इस पॉन्ड कुंठ प्लिक करोगा इस फॉइंट कर्णा पर थे कर देंगे का सEL से मैं रिरिलिंग रिक्टेंगुर है रहे है और यह और से इस को रिक्ट कर देंगे लिए मनगे देखते हैं कि हम आमना हाते हैं ओक है तो यहां पी अपधे तो हमारी दी निलेंग को भी प्रोवाइड करती है next time यहां पे डोर को प्लेस करेंगे ठीक है तो डोर के लिए सिंपल हम फैमिली का यूज करेंगे इंपल डोर के लेवल वन पर जाते हैं ठीक है और लेवल वन पर जाने के बाद यहां प्यार की टेक्चर टैब में आपको अप्शन मिलेगा कंपोनेट का सो प्लेसा कंपोनेट और डोर को हम सेलेक्ट कर लेंगे ठीक है लोड फैमिली पर जाएंगे और यहां से हम डोर पर जाएंगे और प्रेजिटिंशल डोर यहां से हम डबल डोर को सेलेक्ट करेंगे यह बला ले लेंगे ओपन करेंगे क्या साइज हम यहां से ले पर दोर जो है वारा लोड हो जाएगा वेट आवाइल प्रीस तो कि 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 वेड़ी में जाके देखते हैं वेड़ी व्यू तो यहां भी आप देख सकते हो माना पर दोर भी आ चुका है इसी तरह आप पर जो मारा लेवल टू है वेड़ी दोर प्रोवाइड करेंगे हैं लेवल टू में जाते हैं और लेवल टू में डगें दोर प्रोवाइड करेंगे अर्टेक्शी टैब में दोर पर जाएंगे इसी तरह डबल दोर हम यहां पर प्रोवाइड करेंगे ठीक है साइज हम यहां से 60 by 84 और इसको भी हम यहां पर प्रोवाइट करते हैं तो यहां पर में दूर को भी प्रोवाइट करी है लेट्स चेक थ्रीडी अपके सो आल कुट यहां पर देख सकते हो हमने एक सिंपल एक्स्टेयर मॉडल को डिजाइन किया है इसमें विंडोस को डिजाइन किया है डिफरेंट पैनल्स को क्रियेट किया संचे ट्रॉग किया रेलिंस को किस तरह हमने प्लेस करना है वो हमने इसमें बात किया है और अपने आक्स वीडियो में अपना बहुत भज़ाख रहा रखेंगा, अपना झाल रखेंगा, लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, और आपको कोई जी समयाज नहीं आप तक पूछ सकते हैं, अपना घर रखेंगा, तब तक के लिए अलाहाफेज आर्टनलोम पारी समस्य